कोई सोच भी नहीं सकता था कि सो साल से जादा पुराने इंदौर के प्रसद विजासन माता मंदिर का ऐसा काया कल्प होगा कि भक्त खुशी से जूम उठेंगे जनपतिनीधियों को भरोसे मिलेकर अफसरों ने कुछ ऐसा कर दिखाया कि मंदिर का पूरा काया कल्प भी बदर डाला तीन साल पहले की बात है जब इंदौर में कलेक्टर पी नरहरी थे उन्होंने विजासन मंदिर के विकास की शुरुआत की थी मंदिर परिसर में गंदगी और कबजों का आलम था विकास कारिन नहीं के बराबर थे नरहरी ने तेज तर्रा नगनिगम कमिशनर मनीश सिह को साथ लिया और उसके बाद विजासन के विकास की शुरुआत हो गई कलेक्टर और कमिशनर के भरोसे पर दान दाताओं ने भी सही ओक करने की बात कही इसी बीच समाज सेवी अरुन जैन और अन्य लोगों ने मिलकर पूरे मंदिर परिसर का मास्चर प्लान बनाया तै किया गया कि सभी गलत कब्जों से माताजी के मंदिर को मुक्त कराया जाएगा पुजारियों के रहने के लिए शांदार आवास की व्यवस्था की जाएगी प्रसाद की दुकाने व्यवस्थत बना कर दी जाएगी ये काम दो साल में ही पूरा हो गया केंपस को हराभरा करने के लिए पौध ही लगाए गए पुजारी भी खुश हो गए कि किसी सरकारी मंदिर परिसर में शानदार फ्लैट उनको मिल गए ऐसा नहीं है कि इतना अच्छा काम करने में रुकावट नहीं है जो मंदिर की आड में गलत कबजे करकर बैठे थे उन्होंने कई बार अर्चने पैदा की जो मंदिर की दान पेटी में आने वाला पैसा रखते थे उनको भी परिशानिया हुई लंबे समय से कुछ और कबजे रह गए थे जो कल रात को नगनिगम कमिशनर आशिस सिहं एडियम अजैदेव शर्मा नगनिगम के आयुक्त देविंद्र सिहं एडिशनल स्पी मनीश खत्री उपायुक्त महेंद सिहं जोहान की तीम ने मिलकर पूरी कारवाई कर दी उसके ब मंदिर परिसर में बने तालाब को भी सुन्दर बनाया जा रहा है लगबग 3,50,000,000 अभी तक दान दातावा नगनिगम के अनिशन स्थाय कर चुकी है अभी कुछ और काम बाकी है विजासन मंदिर परिसर तरक पहुचने के लिए एरपोर्ट मेन रोड की तरफ से देवास क माचामुंटा मंदिर की तरच पर सीड़ियां बना दी गई है जहां से शधालू आराम से आ सकते हैं परिसर में पार्किंग भी बनाई जा रही है नई भोजन शाला बनाई जाएगी सत्संग हौल भी यहां पर बनने वाला है अगले दो साल में विजासन मंदिर भी खजरान मंदिर की तरच पर पूरी तरह से विक्सित हो जाएगा मंदिर के प्रशासक एके मिश्टा ने दान दाताओं से अपील की है कि जो भी शधालू यहां आते हैं वे यदि दान देते हैं तो दान की रसीद अवशले इस महत्वपूर्ण काम में अपना सहीयोग करें सब्सक्राइब चनल और प्रेस्ट बेल इकन वर मोर अपदेश